जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ निरंतर ॐ क्रिम काली कए नमः मंत्र का जाप करने से कौन सी शक्ति आपको प्राप्त होती है, क्या होता है आपके जीवन में, किस चीज़ के आपको फ़ायदे होते हैं। जी हाँ भक्तों, अगर आप भी माँ काली के इस बीज मंत्र का जाप करते हैं अपनी पूजा पाठ में, हवन में, तो आप इस मंत्र का अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि ये कितना पावरफुल मंत्र है और कितने इसके फ़ायदे होते हैं और कितनी शक्तियाँ हमें प्राप्त होती है। इस चीज़ के बारे में हर किसी को नहीं पता होता, केवल उसी को पता होता है जो आपका गुरु होता है। अगर आपका गुरु है तो आप अपने गुरु से ज़रा पूछना इस मंत्र के बारे में, वो आपको इस मंत्र के सारे बेनिफिट बताएगा और सब चीज़ बताएगा कौन कौन सी शक्तियाँ आपको मिलती है। मेरे को इस चीज़ के बारे में किसी ने नहीं बताया था, मैंने तो बस शुरुआत से जब पूजा करी थी तब से ही अब तक भी मैं इसी मंत्र को जपती हूँ। ज़्यादातर सबसे मनपसंद मेरा ये मंत्र है, क्योंकि इस मंत्र से मेरे माँ काली ने अनेक काम करे हैं, हर दिक्कतों को दूर किया, हर परेशानियों को दूर किया, साक्षात अपने दर्शन दिए, मुझे सही रास्ता दिखाया। मैं कभी भी उदास होती थी तो माँ तुरंत इस मंत्र के ज़रिए से मेरे पास आती थी और मेरी परेशानी का हल करती थी। तो इसीलिए सबसे मनपसंद मेरा मंत्र है, इसके अलावा मुझे कोई और मंत्र भाता नहीं है। तो जो जो लोग आज के समय में इस मंत्र का जाप करते हैं, जैसे सौ में से नब्बे परसेंट लोग हैं जो इस मंत्र का ही जाप करते हैं, तो उन लोगों के जीवन में क्या होता है जब वो इस मंत्र को जपते हैं, कौन सी शक्ति उनको प्राप्त होती है, क्या फ़ायदे होते हैं, सब कुछ मैं वीडियो में ही बताऊंगी। वीडियो को आप लास्ट तक देखना, तभी आपकी समझ में आएगा। और बताने से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुंचे। तो देखिए भक्तों, सबसे पहले मैं आपको बताऊं, जब आप इस मंत्र को जपना शुरू करते हैं तो जपते जपते कम से कम आपको तीन से चार महीने हो जाते हैं। उसके बाद आपको इस मंत्र के चमत्कार प्रतिदिन दिखने लगते हैं अपनी आंखों से खुद। सबसे पहले इस मंत्र के ज़रिए से आपके घर के सभी काम सिद्ध होने लगते हैं, अगर आप कंटिन्यू इसका जाप करते हैं तो। ऐसा नहीं कि आप शनिवार के दिन, मंगलवार के दिन ही करते, रोज़ाना की पूजा में यदि आप इसी मंत्र का जाप करते हैं तो आपके घर के सभी काम होने लगते हैं। उसके बाद दूसरी चीज़, जब आपके घर में किसी नेगेटिव शक्ति का वास होता है, चाहे आपके घर में किसी ने कुछ कर रखा हो या कुछ भी हो, तो उस चीज़ से भी आपको छुटकारा मिलता है इस मंत्र के ज़रिए से। तीसरी चीज़, इस मंत्र के ज़रिए से माता आपकी परीक्षा बहुत लेती है और परीक्षा में आपको फेल नहीं होना है, परीक्षा का डट के आपको सामना करना है। अगर आप परीक्षा में पास हो गए तो आपकी ज़िंदगी माता काली ही बदलेगी और कोई नहीं बदल सकता, क्योंकि माता ने ही आपकी परीक्षा ली है। इस मंत्र से आपको शक्तियाँ कौन कौन सी प्राप्त होती है? पहले तो आपको माता काली की ही शक्ति मिलती है, ठीक है। दूसरे नंबर पे आपको माता की योगिनी शक्ति मिलती है। तीसरे नंबर पे आपके अंग संग भैरव बाबा विराजमान रहते हैं। आप कभी इस बात को नोट करना, जब आप इस मंत्र का जाप करते हैं तो आपको सपने के माध्यम में कुत्ते ज़्यादातर दिखने लगते हैं। दिखते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताना नीचे। और कुत्ते इसीलिए दिखते हैं क्योंकि इस मंत्र के ज़रिए से आपको बाबा भैरवनाथ के दूत की शक्ति प्राप्त है, उसी की वजह से आपको बार बार कुत्ते दिखाई देते हैं। और माँ कामाख्या की भी शक्ति आपको मिलती है, माँ दक्षिणेश्वर काली की शक्ति मिलती है, चामुंडा माता की भी मिलती है। अनेक देवी शक्तियाँ इस मंत्र के ज़रिए से ही प्राप्त करी जाती हैं। ये बहुत पावरफुल मंत्र है और ये माता का बीज मंत्र है। इसको कोई सिद्ध करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, ये ऑलरेडी सिद्ध होता है। बस क्या होता है, पूजा पाठ करो, इस मंत्र को जपना शुरू करो। और आपके जीवन में जब आप चलते फिरते इस मंत्र को जपते हैं या सोने से पहले जपते हैं, कैसे भी जपते हैं, तो आपके जीवन में हमेशा अच्छा ही अच्छा होता है। कभी जैसे मान लीजिए आपके ऊपर कोई कष्ट आ रहा हो, आपका जिसमें सबसे ज़्यादा नुकसान होने वाला हो, वो कष्ट जो आपके ऊपर आने वाला होता है वो तुरंत टल जाता है, क्योंकि इस मंत्र की शक्ति जो आपके साथ स्वयं विराजमान होती है। इस चीज़ के आपको इसके फ़ायदे होते हैं। और दूसरी चीज़ ये भी है कि जब आपके घर के सभी काम धंधे बंद हो जाते हैं, जैसे आपने कोई बिजनेस खोला है तो बिजनेस पहले सही चल रहा था, कुछ दिनों से ठप हो गया है, बिजनेस बिल्कुल भी सही नहीं चल रहा, तो इन सब चीज़ों का आपको छुटकारा मिलता है। आपका बिजनेस भी तेज़ी से रॉकेट की तरह आगे बढ़ता चले जाता है। तो इस चीज़ के यानी इस मंत्र के बहुत फ़ायदे होते हैं। और मैं तो यही कहूँगी कि जितने भी भक्त ये मंत्र जपते हैं, बिल्कुल सही चीज़ उन्होंने चूज़ करी है। और यही मंत्र है माँ काली का, जो सभी दिक्कतों को, परेशानियों को ख़त्म करके आपके जीवन में खुशियाँ लेकर आता है, अनेक शक्तियाँ आपको प्राप्त होती है। तो चलिए भक्तों, हम मिलते हैं फिर से आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माँ काली बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें, खुश रहें आप और आप लोगों का परिवार। जय माता दी।